कश्मीर हारता है, हार जाए, जम्मू जीत लें।
मैं कहता हूँ जम्मू भी खप्पे में बढ़ जाए, इनको कुछ नहीं चाहिए।
कह सकते हैं कि ये लोग मासूम हैं जो जम्मू कश्मीर में बीजेपी के हैं, इनको पता है कुछ नहीं है।
मासूम थोड़े हैं, लाचार हैं। मासूम वर्ड तो अलग होता है।
विचारधारा पे तो चौधरी लाल सिंह जी कहीं खड़े नहीं होते।
ये लोग मेरी औकात के बराबर हैं क्या? जितने लाल सिंह इलेक्शन जीते हैं, सपने में नहीं जीत सकते। तीन बार कैबिनेट मिनिस्टर आप देख भी नहीं सकते हैं। आप डेढ़ बारी जीते हो तो आप बहुत बड़े लीडर बन गए क्या?
जो फॉर्मर डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, बाकी जो नेता हैं, वो अभी उन्हीं कोठियों में रह रहे हैं, तो वो कैसे एलिजिबल हैं?
वो वो इसलिए रह रहे हैं कि क्योंकि उनकी सरकार है,
आप बीजेपी में होते तो आपका खाली नहीं होता।
सवाल ही नहीं पैदा।
छोटे से छोटा दिहाड़ीदार आदमी भी होगा, वो अपने मान सम्मान से समझौता नहीं करता है। पता नहीं लाल सिंह जी ने कैसे कर लिया।
उनको कहो मान सम्मान नहीं होता तो मेरे से माफ़ी नहीं मांगता कोई। मेरे मान सम्मान के लिए एक इतने बड़े लीडर ने माफ़ी मांगी है। बड़े बड़े बीजेपी के लोग तो कई लोगों के लिए तो ये भी कहते हैं, जो बड़े बड़े लोग ज्वाइन किए, कुछ किए, ये तो अपना सौदा पर पत्र बचाने आए हैं।
एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव उनके घर तक इसलिए नहीं पहुंची,
बस बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
अगर वो फैसला नहीं किया होता तो आज मुश्किल में होते।
आज तो बड़ी मुसीबत में होते। शुक्र है यार, बचे हुए हैं, शुक्र है, शुक्र है।
उन्होंने कांग्रेस छोड़ी है, वो इसलिए नहीं छोड़ी कि उनकी विचारधारा कांग्रेस के साथ नहीं मिलती थी। उन्होंने उस समय उनको पार्लियामेंट की सीट नहीं मिली थी, कांग्रेस इसलिए छोड़ी थी, विचारधारा की बात नहीं है।
बगैर मतलब मिनिस्ट्रियाँ भी मिल गई, कारोबार भी मिल गया, स्टेट का वाइस प्रेसिडेंट भी बना दो, सारे ओहदे मिल गए, उसके बाद पार्टी छोड़ने का क्या कंसर्न है? मेरी तो टिकट गई, इनका क्या किया?
भारत जोड़ो यात्रा में जब मैं कश्मीर पहुंचा तो वहां मेरी मुलाकात जो है आंख से आंख मिली टेररिस्ट से, मिलिटेंट से, लेकिन उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा।
मिलिटेंट आदमी, उग्रवादी आदमी और इतनी बड़ी शिकार को छोड़ दे, इससे बड़ा शिकार क्या हो सकता है यार?
आपकी नज़र में इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे हैं?
मैं भी इतना काला नहीं हूँ, मैं भी चाहता हूँ कि कम से कम मैं भी तसल्ली से घूम लूँ और लोग जोड़ लूँ और पार्टी खड़ी कर लूँ, इनकी ऐसी तैसी हो जाए ताकि इलेक्शन में।
तो उन्होंने पहचाना कैसे ये टेररिस्ट है?
इसका इसका
ये पहचाना कैसे, ये पहचान कैसे आती है?
ये तो वही कह सकते हैं कि <laughs> I can say वही कह सकते हैं कि उसकी आंखें कैसी होती हैं, उसकी शक्ल कैसी होती है, स्टाइल कैसा होता है।
मेरे साथ जो शख्स हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। आपने देख लिया होगा, चौधरी लाल सिंह जी हैं। हम मीडिया वालों को बहुत तकलीफ़ हो रही है। चौधरी लाल सिंह से जम्मू का घर खाली करवा लिया, और ये बिल्कुल सच है, ये ऐसा नाम है, ऐसी शख्सियत है जिसको हम छोड़ नहीं सकते। इसके लिए हमें 80 किलोमीटर ट्रैवल करके कठुआ आना पड़ता है। मैंने पहले बताया, ये ऐसी शख्सियत हैं, ऐसे पॉलिटिशियन हैं जिनको अवॉइड नहीं किया जा सकता। ये हमारी मजबूरी है कि इनका स्टेटमेंट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है।
इसलिए तकलीफ हमें भी है। मकान उनका खाली करवाया गया, तकलीफ हम मीडिया वालों को भी है इससे। खैर ये अलग बात है। चौधरी साहब, आपसे मुलाकात हुई, लेकिन आपके दर्शन बहुत दूर आके करने पड़ते हैं अब। <laughs> पहला सवाल आपसे ये चौधरी साहब,
ये कोई शक नहीं है कि आपको सबको तकलीफ है, लेकिन जल्दी ही ठीक हो जाएगी।
ठीक हो जाएगी।
हाँ हाँ मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कोई ऑफिस मिल जाए छोटा मोटा, तो जब मैं आऊँ आप सबको बता दिया करूँगा कि मैं आ गया हूँ।
चौधरी साहब, शुरुआत यहीं से करते हैं। आपका घर खाली करवा लिया गया, आपके पास जम्मू में कोई अब जगह नहीं है जहां आप बैठकर चीज़ें कर सको, लेकिन जितने भी पॉलिटिशियन बाकी हैं, मैं नाम लेकर बता सकता हूं, सेंटर में उनके सरकारी आवास हैं। ये क्या, ये हमें समझाएंगे थोड़ा आप इसके बारे में?
एक्चुअल क्या है कि मैं तो नहीं चाहता किसी का भी मकान कोई अगर कोई कंसर्निंग पार्टी से भी है तो मुझे उस बात की कोई चिंता नहीं है। हम कहते हैं कि मैं अब मकान जो हमारा खाली हुआ है, आप एक कभी उसको किसी तरीके से अंदर जाके देखें, पांच छः फ्रिज हैं, आप हैरान होंगे, वो सड़ रहे हैं सर, बंद है ना। और ये पांच छः फ्रिज किसके ऊपर पड़ेगी? नया आएगा कोई मंत्री जब, तो ये लगाएगा क्या? खत्म हो गए ना। जो वहाँ सोफा सेट पड़े हैं, बेड पड़े हैं, जो कोठी है, हाँ किसी को दे देते, इस्तेमाल हो जाती, तुरंत मेरे से लेते, किसी को देते, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। मुझे।
सवाल ये है कि
और दूसरा नंबर, जिनको रखी और हमसे ली, अगर इलेक्शन हो जाता तो कोई भी आ जाता, हमें एतराज़ क्या था?
हाँ हम्म
अगर हमारे हमारे एलिजिबल नहीं होते तो हम नहीं रखते, एलिजिबल होते तो रखते। मैं तो वैसे भी एलिजिबल हूँ, ये तो वो तो हो ही नहीं सकते एलिजिबल जो बैठे हुए।
लेकिन आप एलिजिबल नहीं हो तो जो बाकी अभी रह रहे हैं, मैं नाम लेता हूं, जो फॉर्मर डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, बाकी जो नेता हैं, वो अभी उन्हीं कोठियों में रह रहे हैं, तो वो कैसे एलिजिबल हैं?
वो वो इसलिए रह रहे हैं कि क्योंकि उनकी सरकार है।
आप बीजेपी में होते तो आपका खाली नहीं होता।
सवाल ही नहीं पैदा, सवाल ही नहीं पैदा। और वो तो कुछ भी नहीं है, वो डेढ़ डेढ़ दो दो साल के मिनिस्टर और मंत्री और और कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं, कोई उनको प्रॉब्लम नहीं। मैं तो थ्रेट में भी हूँ, मैं तो हर जगह इन्वॉल्व हूँ कि मुझे वहाँ रिहाइश उस जगह पे करनी पड़ेगी जिस जगह मुझे कोई हम पे अटैक ना कर पाए। तो ये सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। सरकार हर दुश्मन के लिए, हर सज्जन के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि सबको एक जैसा व्यवहार किया जाए। और ख़ास करके प्रोटेक्शन जो सरकार ने दी हुई है ना हमें, तो ये प्रोटेक्शन, ये सारा कुछ अमला फाला कैसे इस्तेमाल करोगे आप?
मुझे नहीं पता Lal Singh जी आपको क्या फ़र्क पड़ा वो मकान खाली करने से, लेकिन मुझे आज फ़र्क पड़ा। मैं अस्सी किलोमीटर ट्रैवल करके आपके पास आया हूँ।
अस्सी नहीं हो, नब्बे है, नब्बे एक सौ अस्सी बन जाएगा आपका। और ये आपको फ़र्क भी पड़ा है, हमें तकलीफ है इस बात की कि आपको इतना आना पड़ा, हाँ I am very sorry. और ये सरकार फुलिश लोगों के हाथ में है, तो बेवकूफ़ों का काम ऐसा ही होता है कि ये खर्चा आपको जो आने जाने में पड़ा है, ये जो तेल इसी देश के एक बच्चे का जला है, उसकी गाड़ी में जला है, उसका खर्चा हुआ है, और ये अच्छी बात नहीं है। तो ये, ये सारा ही बोझ ले दे के फिर सोसाइटी पे, समाज पे पड़ता है।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। चौधरी साहब, सवाल ये है, जो भी आ, मसला गरमाया हुआ है, <clears throat> तरह तरह के स्टेटमेंट आ रहे हैं जिसमें बचकाना भी है, बचकाना स्टेटमेंट भी आते हैं प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर।
हाँ हाँ, बहुत बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
क्या लगता है आपको ये सारा क्या प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर क्या कहेंगे आप?
बेसिकली सरकार कंफ्यूज लोगों के पास है और ना समझदार लोगों के पास, जिनके दिमाग है ही नहीं पल्ले, और वो जितना बुरा लोगों के साथ कर सकते हैं वो कर, कर रहे हैं। कि ऐसे राजे बादशाह हुए ना जो ज़बरदस्ती लोगों को मार कुट करते थे, ज़बरदस्ती जजिया लगाते थे, ऐसे लोग थे। ऐसे वो भी लोग थे जो बाहर से आए थे तो इस तरीके की हालत करते थे। ऐसे लोग थे, अंग्रेज थे, वो भी ऐसा करते थे। ये लोग, हमें हैरानगी है कि जहाँ के आदमी, हिंदुस्तान के आदमी, इसी देश के आदमी, और अपने देश की एक स्टेट को बर्बाद कर देना, तबाह कर देना, उसका स्टैंडर्ड नीचे ले आना, उसको स्टेट से झूठी में पहुंचाना। आपको पता है ये स्टेट सबसे बड़ी, सबसे बड़ी स्टेट थी देश में।
हम्म
<clears throat> सबसे बड़ी स्टेट होने के बावजूद और इस स्टेट को आप सबसे छोटी कर दोगे तो दिस इज़ नॉट पॉसिबल.
हम्म
तो कहने का मकसद है कि ये सारी चीज़ें जितनी भी की गई, जो प्रॉपर्टी टैक्स है, प्रॉपर्टी टैक्स तो अभी इन्होंने पिछली प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए किया। आप सोचिए एक ऐसे पिछली प्रॉब्लम ये थी कि ज़मीन पे लोग इस समय, इस समय, इस समय लोग क्या कर रहे हैं, इस समय लोग, सारे लोग इनका प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो मकान तोड़ रहे हैं, जो प्रॉपर्टी दूसरी पे कब्जा किया जा रहा है, जो जिसको एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव कहते हैं, जो एंटी पब्लिक है, एंटी पीपल है, उस ड्राइव को डाइवर्ट किया है इन्होंने, डाइवर्ट किया है।
डेमोलिशन ड्राइव चल रही है। हम्म
मतलब एक दहशत और दे दी। अभी एक, अभी शुरू थी तो दूसरे पे पहुंचा, अब तो तेरे मकान पे पहुंचाएंगे।
हम्म
पहले तो सरकारी पे था ना, अब सब वो जमीन वो छोड़ो यार, अब तो तेरे मकान को नापते नापते हैं। ये एक आपने देखा, एक मिनट में लोगों में रिएक्शन आया, एकदम बवाल आया, ये क्या हो गया।
हम्म
अभी लोग पहली मार से उठे नहीं, उठ नहीं रहे थे, अभी वो मार का प्रोटेस्ट कर रहे हैं। दूसरे नंबर इसी के साथ जो डेली वेजर का मसला बना है, उसका मसला भी संगीन हुआ था, 520 हटाने के चक्कर में।
हम्म
S R forty three forty S R पाँच सौ बीस बना हुआ है, वो उसको भी हटाने के चक्कर में है कि हटा दो, नहीं रहेंगे हम, डेली वेजर भी रहने देंगे, ये सब फ्रॉड है। मुझे लगता है कि जो भी है स्टेट में बंदा रह रहा है वो फ्रॉड है, और ये जो सरकार आई यही सब कुछ है।
चौधरी साहब, मैंने देखा कि सोशल मीडिया में देखा जब प्रॉपर्टी टैक्स की बात आई तो बीजेपी के अध्यक्ष रविंदर रैना जब बाकी नेताओं से जब बात की गई तो उनके पास कहने को कुछ था ही नहीं। तो आपको लगता है कि वो भी इतने ही शौक थे जितने आम आदमी शौक था, उनको कुछ नहीं पता था, सारे फैसले दिल्ली से हो रहे हैं, ये ये अनजान है बिल्कुल?
आज तक बीजेपी के जम्मू कश्मीर का एक भी सीनियर लीडर बता दे जिसको एक बात भी पूछेगी, इवन के जिस दिन स्टेट तोड़ी इनको नहीं पता था। और देश में किसी बीजेपी बता दे देश के बड़े बड़े नेताओं को कि जिनको ये पता था कि डीमोनेटाइजेशन होनी, ये ये बेसिकली डेमोक्रेटिक तरीके से कुछ नहीं हो रहा, सब धांधली, इसे दादागिरी, इसे फ्यूडलिज्म, इसे मोनार्क, इसमें एक डिक्टेटरशिप, इस तरीके से कह लें कि ये एक फ्रॉड बना हुआ है टोटल।
तो फिर कह सकते हैं कि ये लोग मासूम हैं जो जम्मू कश्मीर में बीजेपी के हैं, इनको पता है कुछ नहीं है।
मासूम थोड़े हैं, लाचार हैं। मासूम वर्ड तो अलग होता है, ये लाचार हैं, ये कुछ चाहते हुए भी ये थोड़े चाहेंगे कि क्या इनकी ज़मीनें नहीं जा रही क्या, क्या इन पे टैक्स नहीं लगेगा क्या, क्या क्या
अगर बोलेंगे तो हालात Lal Singh Lal Singh की तरह कर दी जाएगी, मकान छीन लेंगे, मकान छीन लेंगे, ये सब चीज़ें हो जाएंगी।
नहीं, वो उनको बोलना चाहिए, मकान लोग प्रायोरिटी है, हमने सियासत करनी है तो सबसे इम्पोर्टेंट मकान प्रायोरिटी नहीं है, प्रायोरिटी तो लोग हैं।
हम्म।
लोगों ने मकान में बिठाया था, लोग दोबारा जताएंगे, इससे बड़ा मकान मिल रहा है, ये क्या करेंगे अब, कुछ कर पाएंगे क्या? इसलिए लोगों के लिए, लोगों के लड़ते हुए अगर कुछ कोई भी नुकसान होता है तो सहना चाहिए।
चौधरी साहब, आपने भी लिस्टें देखी होंगी जो एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव को लेकर सामने आई थी। कुछ ऐसे नाम सामने आए थे जो बड़े मगरमच्छ हैं, जो करीबी हैं सरकार के, लेकिन वो लिस्ट तो आई सामने, लेकिन एक्शन उस पर आज तक नहीं हुआ।
बेसिकली मैं तो इस बात के टोटली ख़िलाफ़ हूँ। मैं तो सरकार को एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव को मैं गलत समझता हूँ, चाहे किसी के साथ हो रही है, बड़ा है या छोटा है।
हम्म।
अगर उसके पास कानूनी तौर पे अगर उसको ज़मीन दी है, चाहे रोशनी के तहत दी है, चाहे अपने गिरदावरी के तहत दी है, चाहे उसको ज़मीन आपने एक लेवी दे के ली है, उसका परफार्मा भरा गया है, ट्रेजरी में पैसे जमा करवाए हैं, अगर वो सारी चीज़ें कानूनी तौर पे दी हैं तो मैं नहीं समझता कि वो कोई बड़ा या छोटा या उनके नाम देने की बात क्या है।
हम्म।
जिनको किसी के नाम से परेशानी, मुझे तो है नहीं, कई लोग हैं कईयों को परेशानी होती है, फलाना नाम, फलाना नाम, फलाना नाम।
हम्म।
मैं वो आदमी हूँ, बड़ा मेरा विशाल हृदय रखा है कि कोई नाम भी कानूनी तौर पे बड़े से बड़े आदमी को अगर बेनिफिट कानूनी मिला है, उसका अधिकार बनता है, तो उसमें मैं नहीं समझता कि कोई गलत बात है। हाँ, सरकार गलत है कि सरकार को जब एक ही सरकारी मुलाजिम, एक ही सरकारी मुलाजिम, पटवारी है, गिरदावर है, वहाँ एक नायब तहसीलदार है, तहसीलदार है, ये सारे लोग ए सी आर है, ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट सेक्रेटरी तक बैठा है, रेवेन्यू सेक्रेटरी, फाइनेंशियल सेक्रेटरी, उन लोगों ने अगर इन चीज़ों में मोहर लगाई है, आज वो लोग कैसे किसकी अपनी मोहर क्यों काट रहे हैं?
हम्म Absolutely
They are foolish basically, वो समझा नहीं पाए सरकार को। I am sorry, they are the custodian of the farmer land.
या समझा नहीं पाया या सरकार समझाना नहीं चाहती,
यह नहीं, वो इसलिए नहीं समझा पाए, उनकी औकात ही नहीं है। हर बंदा इस समय नौकरी नहीं कर रहा, चमचागिरी ज़्यादा कर रहा है, उसे दलाली कर रहा है।
तो उनके पास ऑप्शन क्या है? अगर ये नहीं करेंगे तो नौकरी से बाहर हो जाएंगे,
तो अगर सारे लोग ऐसे करते रहेंगे तो ये देश लुटता रहेगा क्या?
तबाह हो जाएगी, तबाही हो जाएगी।
तो भाई मुझे बताओ, उनको बेनिफिट यही है चार दिन की नौकरी, जो रिटायर हो गए उनकी क्या हालत है? तो जो रिटायर होने वाले हैं यहाँ बाय the वे नौकरियां, अगर ये सारे लोगों को नौकरियां निकाल देंगे तो नौकर रहेगा कोई? ये सरकार कैसे चलेगी? बेसिकली सरकारी मुलाजिम इतना कमज़ोर हो चुका है। अगर सरकारी मुलाजिम स्टैंड लेता है, पढ़ा लिखा आदमी है यार, क्वालिफाइड आदमी है, अगर पढ़ा लिखा आदमी लोगों के लिए स्टैंड नहीं लेगा तो कौन लेगा? Who is the custodian of the people? Custodian वो होता है जो सरकार में बैठा है, इसलिए बैठा है कि उसको पढ़ा के पढ़ा लिखा क्वालिफाइड आदमी एलिजिबल है उस सर्विस के लिए। और वो जब उस सर्विस के लिए एलिजिबल है तो लोगों की तकलीफ को वो नहीं उजागर करेगा। Who will do that? जब इस समय जब मिनिस्ट्री होती है, सरकार होती है, तो सरकार के पास जो उसका सेक्रेटरी होता है, फाइनेंशियल कमिश्नर होता है, कमिश्नर होता है, उसका प्राइवेट सेक्रेटरी, सारे लोग होते हैं। सरकार मिनिस्टर के साथ साथ कंधे से कंधा मिला के काम नहीं करते।
तो सवाल एक और है, प्रधानमंत्री जी ने साफ साफ कह दिया, प्रधानमंत्री जी ने साफ साफ कह दिया कि राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कश्मीर में निडर होकर इसलिए वहाँ पर खुले तौर पर जा सके, हमने ऐसा माहौल बना दिया है, अब डरने की बात नहीं है, वहाँ कोई भी पत्थरबाजी नहीं होती, टेररिस्ट अटैक नहीं होते। ये उन्होंने कहा कि माहौल बिल्कुल शांत है, बिल्कुल अनुकूल है। तो फिर इलेक्शन क्यों नहीं?
मुझे लगता है, मुझे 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 लगता है कि honourable prime minister of India साहब को अपने ड्यूल बयान नहीं देने चाहिए, डबल। आप कहते हो कि माहौल अच्छा है, तो ये कश्मीरी पंडित मर रहे हैं तीसरे चौथे दिन, वो कैसे मर रहे हैं? जो इस समय यहाँ मरे लोग रजौरी में, वो कैसे मरे? और लेटेस्ट जो इतने ब्लास्ट हुए लेटेस्ट और पकड़े गए हथियारों के साथ, वो कैसे हुए? फिर दूसरा नंबर, अगर ये उसकी यात्रा बढ़िया होगी तो फिर कश्मीर में वो यात्रा कैसे छोड़ दी उन्होंने? रास्ते में पीछे हट गए, या रस्से वाले लोग, दूसरे वाले लोग, सिक्योरिटी नहीं थी, कैसे छोड़ दी? इसका मतलब है डर था, डर है। और तीसरी बात यह है, अगर बर्फ खेलते हुए गुलमर्ग में, तो कहा कि बर्फ इसलिए खेल रहे हैं क्योंकि माहौल अच्छा है।
हम्म
वहाँ माहौल तो नब्बे में भी खूब बर्फ खेलते थे लोग, क्यों? वो जगह ही माहौल वाली है, पूरी आर्मी लगी है वहाँ, पूरे आर्मी के उसके बीच में बैठा आदमी है, तो वहाँ आदमी जो मर्जी कर रहा। और दूसरा नंबर, जब आपका माहौल ठीक है, सब कुछ ठीक है जैसे आप कह रहे हो, तो मुझे बताओ इलेक्शन करवाते तकलीफ क्या है? What is the problem?
माहौल भी ठीक है, माहौल भी ठीक नहीं है, माहौल भी ठीक है, उसका इलेक्शन भी नहीं कराने, तो फिर किस बात की बात दुहाई देनी है और ऐसी फालतू बातें कर रही हैं। हम सारी फॉर that.
आम आदमी बहुत परेशान है इलेक्शन ना होने की वजह से, क्योंकि वो पत, उसको समझ नहीं आती कि मेरा नुमाइंदा कौन है।
सार सार
शुक्रिया चौधरी साहब। उनको पता ही नहीं है कि मेरा नुमाइंदा कौन है, मैं अपनी प्रॉब्लम लेके किसके पास जाऊं। अगर एलजी साहब के ऑफिस तक जाता है तो उसको अंदर तक उसकी पहुंच ही नहीं है, वो वहाँ जा ही नहीं सकता, सोचता भी नहीं है। तो इसलिए वो चाहता है कि इलेक्शन हो जाए ताकि मैं अपने एमएलए से बात कर सकूं।
यस, असली में आप पूरा सेक्रेटरीट के सेक्रेटरीट के गेट पे खड़े हो जाओ, कोई लाइन नहीं लगी होती, कोई बंदे किसी ऑफिस में नहीं होते। लोग जाएं, जाके भी देख लिया लोगों का काम होता नहीं। पहले तो कोई अंदर बढ़ने नहीं देता, चला गया अंदर तो काम तो सवाल ही नहीं पैदा होता। क्वेश्चन डज not rise कि किसी का काम हो पाए। कोई एक काम बताए जो उन्होंने सरकार ने किया किसी का। मैं कहता हूं डेवलपमेंट, कौन सी डेवलपमेंट बता रहे हैं? ये नेशनल हाईवे वाली स्टेट गवर्नमेंट का काम कौन सा काम कर रही है? स्टेट गवर्नमेंट बताए ना, फिर ये उनका काम लगा। अगर एम्स बन रहे हैं तो हमने किए तो उस जमाने में किए हैं, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पैसा आता लगता है। इस स्टेट जो जो यहाँ बैठी गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है?
चौधरी साहब, अब सवालों का रुख चेंज करते हैं। आप ही के किसी भाई ने, किसी दोस्त ने, पुराने दोस्त ने, जो जब आप जब आप कांग्रेस में थे तभी वो कांग्रेस में थे, मैं श्याम लाल जी की बात कर रहा हूँ, उन्होंने कहा कि Lal Singh जी का जो स्टैंड है वो स्लिपरी है, वो स्लिप हो जाते हैं कभी इधर कभी उधर, कोई पता नहीं आने वाले दिनों में शायद वो कांग्रेस में।
अगर अगर Lal Singh का स्टैंड स्लिपरी होता, ये लोग मेरी औकात के बराबर हैं क्या? इनका बड़ा भाई था जो लीडर था, अंडरस्टैंड? हम इनके इनके उस बात में नहीं जाना चाहते। स्लिपरी कौन है कौन नहीं है, हम अपनी जगह स्टैंड पे रहते हैं। हम स्लिप पे भी चल रहे थे, स्लिपरी की बात छोड़ दीजिए। और यहाँ तक सवाल है, चार पाँच साल हो गए मुझे छोड़े हुए पार्टी, राइट?
हम्म।
आप क्या सोचते मेरे पास कितनी पार्टियां चल के आई? स्लिपरी स्टैंड के कंसर्न मैंने अपने उस इरादे से, उस मौकफ से, उससे जो मेरा जो मेरी प्रचार है, मेरा आर्टिकल थ्री थ्री सेवन वन मांग रहे हैं, स्टेट सेपरेट मांग रहे हैं, हमने कहाँ कंप्रोमाइज़ किया किस चीज़ के लिए? हमने जो ज़मीन के लिए लड़ाई मैं लड़ रहा हूँ, ये तो लड़ रही है, इनको क्या तकलीफ है? जहाँ उसको जेन्युइन कर दें कि लोगों की ज़मीन छीननी चाहिए कह दें, प्रॉपर्टी टैक्स को जेन्युइन कर देंगे, ठीक है। ये क्यों नहीं बोल रहे? जिस पे बात करनी उस पर करनी चाहिए। Lal Singh के क्या बात करोगे आप? जितने Lal Singh इलेक्शन जीते हैं सपने में नहीं जीत सकते। तीन बार कैबिनेट मिनिस्टर आप देख भी नहीं सकते हैं। आप डेढ़ बारी जीते हो तो आप बहुत बड़े लीडर बन गए क्या? मैं कभी हारा ही नहीं। फॉर your confirmation, ये जो ये दौर गुजरा जो मोदी साहब का अभी ये वाला लेटेस्ट अभी, इसमें हमने एक दो जगह हार हुई है, लेकिन अदरवाइज मुझे बताओ, मैंने इतने इलेक्शन जीते हैं, मैं कांग्रेस तिवारी में जीता, इनको क्या पता है?
ये तो पैदा ही नहीं हुए थे पॉलिटिक्स में। मैं by birth by by nature I am politician. मैं नौकरी थोड़ी की किसी डिपार्टमेंट में। मैं मैंने कोई सर्विस की क्या?
भारत जो
मैं छोड़ के नौकरी आया हूँ क्या? रिजाइन करके आया हूँ क्या? मैं नीचे इतने नीचे नहीं कर सकता जितनी लोगों की हालत है। जिसने मेरे से इतने बिठा दिया था, मैंने कहा इसको नहीं मेरे साथ बिठाना चाहिए था। बड़ा भाई मेरा दोस्त रहा है, हम दोनों कुलीग रहे, सीट एक शेयर की है, दस साल बैठे एक जगह पे एज एम पी। तो मैं नहीं कर सकता इतनी आपस में बहस। लेकिन वो शर्म होनी चाहिए छोटे भाइयों को ऐसे फालतू बातें करते हुए, शर्म आनी चाहिए। I am sorry for that. और दूसरी बात ये, मेरा स्टैंड क्लियर है, आप अपने राम करिए, अपने मज़े से रहो। अगर मेरी डिस्कशन लोग सुनते हैं तो मेरा नाम लेके आप क्यों अपने आप को आप बढ़ सकते हो क्या? मेरे लिए तो उमर अब्दुल्ला ने बात की, आपने बोल सके हो क्या? मेरे लिए तो महबूब साहब मैडम ने बात करी, मेरे लिए तो एक लेडी आई थी उसने बात करी, मेरे लिए तो राहुल गांधी जी ने भी कहा कि मैं अपोलोजाइज करता हूँ। और क्या बताइए, इस बंदे से लेवल बना रहे हैं आप लोग क्या? मैं स्लिपरी होता तो ऐसे होता। मैं उस यात्रा में इसलिए गया।
हम्म यही सवाल था मेरा। सवाल सुन लीजिए कि भारत जोड़ो यात्रा में Lal Singh जी को नहीं जाना चाहिए था।
यात्रा यो हाँ।
उन्होंने अपने मान सम्मान का इज्जत नहीं की।
आपको पूछ के जानते हैं,
एक आम आदमी, लेबर क्लास आदमी भी मान सम्मान का ध्यान रखता है, उन्होंने अपने मान सम्मान का ध्यान नहीं रखा।
उनको कहो मान सम्मान नहीं होता तो मेरे से माफ़ी नहीं मांगता कोई। मेरे मान सम्मान के लिए एक इतने बड़े लीडर ने माफ़ी मांगी है, मैंने कोई गलती नहीं की है। मैं पॉलिटिशियन हूँ, सियासत करता हूँ, जानता हूँ सियासत कैसे करनी है। और यहाँ तक सवाल था बाहर जोड़ने की बात थी, तो बाहर जोड़ने में अगर सारी पार्टियां सहयोग कर रही हैं, मेरे पास अगर चल के आते हैं वो लोग, कांग्रेस के सीनियर लोग, दिग्विजय जैसे लोग, देखा कभी इन्होंने? उससे बड़े बड़े लोग, वेणुगोपाल जैसे लोग, कितनी दुनिया मेरे मेरे से मिली है, कितनी फोन ये वो, आ, मुझे तो कह रहे पार्टी ज्वाइन करें, सवाल ही नहीं पैदा, हम सपोर्ट करेंगे आपकी यात्रा की। यहाँ तक सवाल है कि अगर मुझे उधर मुझे सीट शेयर नहीं हुई तो मुझे इस चीज़ का कोई गिला नहीं है।
पार्टी आपने कांग्रेस इसलिए छोड़ी थी कि आपको टिकट नहीं दी गई, आपकी विचारधारा कहीं स्टैंड नहीं करती।
और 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 इनको तो टिकट मिली थी ना, इन्होंने क्यों छोड़ी? मुझे टिकट नहीं मिली है, अगर टिकट नहीं मिली तो मैं फिर पार्टी का मई महीने में क्यों छोड़ी पार्टी? इलेक्शन तो लोकसभा का आ, मेरे ख्याल मार्च में था और मई महीने तक कोड ऑफ कंडक्ट था। मैंने पार्टी छोड़नी होती तो डे फर्स्ट से छोड़ता ना, जिस दिन मेरी टिकट गई। मैं तो उस दिन मैं अपनी कमिटमेंट पे हूँ। मैंने कांग्रेस पार्टी ने अगर मेरे से चीट किया है, आज कांग्रेस पार्टी भुगती, और जिसने मेरे से चीट किया उस आदमी का अपना क्या हाल है, वेर ही इज. मैं तो अपनी पार्टी बना के घूम रहा हूँ, जलसे जुलूस कर रहा हूँ, कर रहे हैं क्या? पैदल चल रहे हैं क्या? पार्टी के दो बारी तो नाम बदल दिए, मैंने एक ही नाम रखा है जब से रखा है।
मेरा स्टैंड देखो, मैं कहाँ कहाँ के स्टैंड है।
चौधरी साहब जी, आपने अब
और दूसरी बात, जहाँ तक सवाल है, मेरे पास चल के आए, सारी दुनिया आई, हमारी यात्रा को समर्थन करे, हमने किया। अगर वहाँ किसी कोई खराबी हुई तो मेरे सामान को ठेस नहीं लगी, उनके सामान को ठेस लगी जिनको माफ़ी मांगनी पड़ी। मेरा सामान मेरे, मैं देखो साहब, मैंने तो गलती नहीं की ना। अगर आप मेरे पास चल के आए हो, मैं आपको इंटरव्यू नहीं दूंगा, मैं को चाहे यहाँ नहीं, कोठी में आते, जम्मू होते थे, हम आपको कुछ पूछते ना पूछते। आज मैंने दो बार चार बार पूछा, कुछ लोगे कुछ खाओगे, क्यों भला? ये हमारा कल्चर है। और कल्चर क्या है कि एक बंदा चल के आया है, तो ये चल के आए, फिर हम गए, हम चल के गए, अगर वो आए तो हमने इज्जत दी, अगर उनसे इज्जत ना उनको दे पाए, उनकी हालत क्या हुई, नुकसान किसका हुआ?
चौधरी साहब, आपने अभी एक बात कही कि वो लोग कहते हैं कि आप पार्टी में वापस आ जाओ, कांग्रेस में वापस आ जाओ। चौधरी Lal Singh क्या सोचते हैं इस बारे में? अभी आपको क्या लगता है कि अगर लोगों के हित की बात करनी है, लोगों के बीच जाना है, लोगों के काम करने हैं, तो क्या फैसला है आपका? डोगरा स्वाभिमान संगठन रहेगा?
देखो देखो अभी तक हमारा कोई विचार नहीं किसी पार्टी में जाने का, सच्ची बात कह रहे हैं, ईमानदारी से अपनी पार्टी में काम कर रहे हैं और पूरी ईमानदारी से काम हो रहा है। मेरे लोग मेरे लोग काम कर, ऑप्शन बहुत है, ऑप्शन there so सारी ऑप्शन है, कई ऑप्शन है मेरे पास हैं, लेकिन मैं मैं ऑप्शन, मेरी ऑप्शन प्रायोरिटी है लोग है, और लोगों के लिए
ऑप्शंस हैं, Congress option है, क्या कहते हैं लोग आपके?
लोग मेरे साथ खड़े हैं, लोग जो मेरे से चल रहे हैं, जो मैं उनको कह रहा हूँ वो हो रहा है। तो कहने का मकसद अभी कोई ऐसी ऐसी बात ही नहीं है। और अगर किसी से समर्थन किसी से समर्थन दिया जा सकता, लिया जा सकता, वो बात अलग है, वो हो सकता पॉसिबिलिटी है।
अगर वो पूरी इज्जत, पूरी डिग्निटी के साथ आपको वेलकम करें तो चांसेस हैं?
देखो, सबसे बड़ी बात है कि ये लोग क्या जम्मू को सेपरेट स्टेट देगा कोई? ये बात मेरी इस पे है कि जम्मू में मरवाना नहीं चाहता। अगर ले दे के मैं ही ये खड़ा हूं, एक सारे पीछे हट गए, मैं भी हट जाऊंगा, तो who will fight for Jammu?
तभी मैंने पूछा ऑप्शन है, अगर आपसे कहा जाता है कि जब हम पावर में आएंगे तो हम सेपरेट स्टेट देंगे,
हमारे सारे ये बात नहीं है। वो एक तो पार्टी पावर में है, ये क्यों नहीं करती सेपरेट स्टेट? और जो पार्टी नहीं है वो अपने अपने मैनिफेस्टो में लिखती है क्या? ये सारी चीज़ें नोटेड हो सकती है। जब वो बात होगी उस समय बात होगी, इससे फजूल है, इस समय तो फजूल है समय नहीं।
ऑप्शन है। मैंने बोला ऑप्शन है,
ऑप्शन ऑप्शन है तो आदमी आदमी ने अपने दरवाजे दरवाजे कभी बंद नहीं करने चाहिए, दरवाजे कभी नहीं टाइट रखने चाहिए, आना जाना रखना चाहिए।
ऑप्शन बन जाएंगे तब देखा जाएगा। हम्म।
लेकिन रही बात इन लोगों की तरह स्लिपरी, वो होने वाले नहीं है कि स्लिप हुआ गिर के पड़ गए।
एक सवाल और, ये बड़ा ही
और जिसका आदमी को बगैर मतलब मिनिस्ट्रियाँ भी मिल गई, कारोबार भी मिल गया, स्टेट का वाइस प्रेसिडेंट भी बना दो, सारे ओहदे मिल गए, उसके बाद पार्टी छोड़ने का क्या कंसर्न है? मेरी तो टिकट गई, इनका क्या किया?
बाई the वे उधर जाके क्या हुआ? क्या किया? क्या करवा लिया उनसे?
हम्म।
क्या करवा लिया? ये कहते थे ना उस समय जब मैं बोलता था, इन्होंने बोल दिया था कि हमें जम्मू को सेपरेट मिलनी चाहिए। बनी में बोला था, उसकी कितना बहुत भुगतना पड़ा। और ये अब वो बातें इस, उस पार्टी ने मानी सारी। तो ये पूछे मुझे कि इनको क्या परेशानी होगी जाने की? जैसे गुलाम नबी है गुलाम
तो क्या लगता है आपको क्या परेशानी हुई होगी? क्या कारण रहे होंगे?
मतलब नहीं अब ये अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं, इनको कहाँ सियासत आती है? मौका परस्ती है और क्या।
एक सवाल और बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है।
और बड़े बड़े बीजेपी के लोग तो कई लोगों के लिए तो ये भी कहते हैं, जो बड़े बड़े लोग ज्वाइन किए, कुछ किए।
भारत जोड़ो यात्रा।
तो एक बंदा मेरे पास आया था, कहता ये सारे लोग जो हमारे पास आए हैं, ये तो अपना सौदा पर पत्र बचाने आए हैं। ये ये कहा किसी बहुत बड़े लीडर ने कहा। कहता हमें भी पता है। वो कह रहे हमें पता है, लेकिन चलो इस्तेमाल करो।
आपके इशारे समझ आ रहे हैं मुझे।
नहीं, मैं बड़ी बड़ी दुनिया की बात कर रहा हूँ, बिगेस्ट लोग यहाँ भी देश में भी कई जगहों पे ऐसा। उन्होंने कहा, साहब कहा, सब कहा उन्होंने।
आपको लगता है कि शायद एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव उनके घर तक इसलिए नहीं पहुँची?
बस बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
अगर वो फैसला नहीं किया होता तो आज मुश्किल में होते।
आज तो बड़ी मुसीबत में होते। शुक्र है यार, बचे हुए हैं, शुक्र है, शुक्र है।
चौधरी साहब, एक सवाल हो रहा है आपसे। आपसे बात करने का मज़ा इसलिए भी आता है कि आप जब आप इंटरव्यू देते हैं तो उसमें सियासत बड़ी कम होती है, सच्चाई होती है, उसमें सच होता है तो लोगों को समझ आता है।
ए, ए,
राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा ख़त्म होने के बाद एक सम्मेलन में बाहर जाकर, देश से बाहर जाकर एक सम्मेलन में ये कहा कि भारत जोड़ो यात्रा में जब मैं कश्मीर पहुंचा तो वहाँ मेरी मुलाकात जो है आंख से आंख मिली टेररिस्ट से, मिलिटेंट से। मैं टेररिस्ट कहूँगा, टेररिस्ट से मिली, लेकिन उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा। इस स्टेटमेंट को क्या लगता है आपको, ये बचकाना स्टेटमेंट था या इसमें किस तरह से देखते हैं आप इसको?
मैंने एक्चुअली वो सुनी नहीं है बात, मैं इसलिए उस पर कमेंट करूँ तो मुझे मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि अगर मैं सुनी होती तो ये मुझे अब अगर आप मुझे ये कहते ना तो मैंने ये पूछना तो मैं उस चीज़ को देख लेता, कब कही कैसे कही, क्योंकि कई बार ये लोग मैंने देखे, वो एक अमित शाह के लिए, एक दो और बड़े बड़े लीडरों के लिए मैं कई जगह देखा, उन्होंने स्लिपरी टंग के लिए उनकी कितनी बार लोग दिखा रहे हैं।
मैं सुना रहा हूँ आपको। हम्म।
तो ये चीज़ें होती हैं कि कई बार बात करते वक्त इस बंदा क्या बात कर रहा होता है क्या नहीं।
हाँ।
ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है कि मिलिटेंट आदमी, उग्रवादी आदमी और इतनी बड़ी शिकार को छोड़ दे, इससे बड़ा शिकार क्या हो सकता है यार।
नहीं नहीं, इतनी बड़ी स्लिपरी स्लिपरी टंग नहीं हो सकती।
मेरे जैसे बंदे को तीन चार बार अटैक कर दिए, ये तो कैसे बोल सकते हो आप लोग? कांग्रेस का लीडर इतना बड़ा मिल जाए, क्या बात करते हो यार।
ये बोला उन्होंने।
I don't know किस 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 सोच पे बोला, क्यों बोला, कैसे बोला, अदरवाइज़ ये बोलने वाली बात है नहीं।
सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने पहचाना कैसे ये टेररिस्ट है?
इसका इसका
ये पहचाना कैसे, ये पहचान कैसे आती है?
ये तो वही कह सकते हैं कि <laughs> I can say वही कह सकते हैं कि उसकी आँखें कैसी होती हैं, उसकी शक्ल कैसी होती है, स्टाइल कैसा होता है, पहनावा कैसा होता है।
चौधरी लाल सिंह जी, आजकल आखिरी सवाल ये, इसका ज़्यादा वक्त आपका नहीं लूँगा। आजकल हम आपको देखते हैं कि दूर दराज जाते हो, गांव में जाते हो, लोगों से मिलते हो, एक जनसमूह आपके साथ होता है। ये किसकी ओर इशारा है? ये इशारा इस इस ओर है कि लोगों को जोड़ा जाए, या फिर ये वो लोग हैं जो चौधरी लाल सिंह को सुनना चाहते हैं, उनका इंतज़ार कर रहे हैं, प्रॉब्लम में हैं, एक अच्छे दिन जो वाकई में अच्छे दिन हो सकते हैं, पता नहीं होंगे वो भी या नहीं होंगे, उसका इंतज़ार कर रहे हैं।
देखो, असली में क्या है कि लोगों में मैंने देखा है, मैं जहाँ भी गया मुझे लोगों का रिस्पांस बड़ा अच्छा है, रिस्पांस भी अच्छा है। और ये ये जनसंपर्क जो हमने अभियान शुरू किया, ये सेकंड फ़ेज़ है।
जनसंपर्क अभियान,
हाँ, ये सेकंड फ़ेज़ है। इससे पहले हमने चार चार से पाँच साल हो गए लगातार, you know better, आप तो सबको देखा है। और लोगों को, लोग चाहते हैं कि हमें कुछ सुने, हमें सुन मिले और लाल सिंह मिले। तो हालांकि मुझे बहुत तकलीफ होती है, तीन तीन दिन पैदल चलना, ये करना तकलीफ होती है, क्योंकि अब अब तो हम बच्चे तो है नहीं, हमारी भी उम्र कम से कम बूढ़े होते जा रहे हैं, लेकिन अभी भी ऐसे फिट रखा हुआ है तो उसकी वजह से जी रहे हैं। अदरवाइज़ तो ये टफ है लोगों से मिलना, कंटिन्यू मीटिंग करनी।
फीडबैक कैसा रहता है उनका?
और अच्छा फीडबैक, लोग लोगों का सहयोग बहुत है, बहुत सहयोग है। और अब लोग खाना खिलाते हैं। आज के ज़माने में इतने लोग साथ होते हैं, उनको खाना खिलाते हैं। हमारे हम बहुत थोड़े लोग हैं कि एक पार्टी है बहुत बड़ी जिसके हज़ारों लाखों करोड़ रुपया उसके पीछे है, आगे उसका इंतज़ाम होगा ब्रेकफास्ट का, उसका ये होगा, ऐसा होगा। तो कई बार तो बेचारे हमारे लोग फाके भी रह जाते हैं, लेकिन फिर भी लोग कहीं से कहीं करके खाना खिलाते हैं।
लेकिन आप पर एक इल्ज़ाम है इस पर, आप आप दोषी हो। आप दोषी इसलिए हो कि आप ये सब फुटेज जो है सोशल मीडिया पे आता है, लोग देखते हैं, आपका जनसंपर्क देखते हैं, लोग देखते हैं, शायद यही कारण हो कि जम्मू कश्मीर में चुनाव नहीं हो रहे। <laughs> इसके तो दोषी आप भी हो।
चलो यार, मैं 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 भी नहीं इतना काला इलेक्शन का, सच्ची बात बताऊं, मैं भी इतना काला नहीं हूँ। मैं भी चाहता हूँ कि कम से कम मैं भी तसल्ली से घूम लूँ और लोग जोड़ लूँ और पार्टी खड़ी कर लूँ, इनकी ऐसी तैसी हो जाए ताकि इलेक्शन में। और जितना अभी भी लोगों में बड़े लोग हैं जिनको ये समझ नहीं है कि हमारे साथ क्या हो गया, कैसे हुआ, अभी भी नहीं पता है, दुखी बड़े हैं, बात करते हैं। सिलेंडर लोगों के गांव में घर में रखे हैं, बिल्कुल उसके वो किसी के जूते रखे हुए हैं, कपड़े सुखा रहे हैं, बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर रहे, बहुत बुरी हालत है।
चौधरी लाल सिंह जी से लिमिटेड शब्द में आपकी नज़र में इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे हैं?
इलेक्शन जम्मू कश्मीर में इसलिए नहीं हो रहे कि सरकार जो इस समय करंट सरकार चल रही है, ये कुछ और भी कुछ यहाँ खराबियाँ करना चाहती है जो इलेक्शन के बाद नहीं कर पाएंगी।
इलेक्शन के बाद रिजल्ट सामने आ जाएंगे, इनको पता रिजल्ट क्या होंगे।
हाँ नहीं, वो रिजल्ट का तो अलग बात है, नहीं जो ये करना चाहते हैं जिससे 24 के इलेक्शन कैसे जीता जाए, ये यहाँ के पंगे कर रहे हैं।
हम्म।
ये देश में ये थोड़ी हो रहा है भी किसके साथ हो रहा है। जम्मू में 68 परसेंट हिंदू सिख हैं और 32 परसेंट मुस्लिम है।
हम्म।
अब यहाँ 100 परसेंट लोगों का नुकसान हुआ तो ज़्यादा किसका हो रहा है? लेकिन ये दिखा क्या रहे हैं, कर क्या रहे हैं, शोर किसका मचा रहे हैं, लोगों में एक दीवार खड़ी कर रहे हैं बीच में एक, जो दीवार इसको फायदा लेना चाहती है।
कश्मीर हारता है, हार जाए, जम्मू जीत लें।
मैं कहता हूँ जम्मू भी खप्पे में बढ़ जाए, इनको कुछ नहीं चाहिए।
हम्म।
ये दो सीट जम्मू की क्या कर रहे हैं इन्होंने, इनको बहुत सीट्स चाहिए। और दूसरा नंबर, जम्मू तो ऐसे ही यूज है, यूज किया, यूज एंड थ्रो, इसकी हालत खराब है।
जम्मू को इस्तेमाल किया जा रहा है।
जम्मू के लोगों को इकट्ठा होना पड़ेगा। जम्मू के लोग इतने कमजोर ना समझे अपने आप को, सीधी बात करूं।
एब्सोल्युटली।
अगर जम्मू के लोग सारे अपना भाईचारा लेके स्ट्रांग हो जाए तो इनकी किसी की ताकत क्या है? कौन है किसी की जमीन छीनने वाला? गांव में जाके फटे लगा सकते हैं। लैंड क्या सरकार है, होती कितनी सरकार, लोगों से ज़्यादा मजबूत होती है सरकार। सरकार बनाते लोग हैं, लोग चाहें कान से पकड़ के सरकार को कान पकड़ डंडे लगा सकते हैं, ये समझते नहीं लोग लोग। और ये चीज़ें लोगों को करने पड़ेंगी। लोग इतने कमज़ोर ना हो जाएं, ये सिर पे चढ़ रहे हैं, ये इतनी ज्यादतियाँ लोगों से कर रहे हैं ना, I am sorry for that.
करनी पड़ेगी।
ये भूल चुके हैं कि ये अपने आप को हाँ, कौन सी कैटेगरी में लेके जा रहे हैं और लोगों को कौन सी कैटेगरी में समझते हैं। लंबरदारों को अभी नहीं हटाया, बूढ़े लंबरदार हटा दो जी। और लंबरदार मिल गए किसी सेक्रेटरी के साथ, मिलने के तो उन्होंने कहा भाई आप लोगों ने तो ज़मीन, सरकारी ज़मीन तो आपने मिलाई है। क्या बात करते हो यार, आपका खाना, आपका मुर्गा, आपकी शराब, आपके महकमे की डिपार्टमेंटों की, ये लंबरदार पे आज सारी ज़िंदगी आपकी गुलामी करते रहे और आज उस पर इल्ज़ाम लगा दिया आप लोगों ने लंबरदारों पे कि लंबरदारों ने ज़मीनें सरकारी पे कब्जा करवाया। बड़ा स्टाकिंग, सरकारी ज़मीनें लंबरदार है, लंबरदार को सरकारों ने जितनी इज्जत पहले मिलती थी लंबरदार को, इस सरकार ने कहाँ इज्जत दी है? और इलेक्शन तो हुआ नहीं लंबरदार का, ऐसे ऐसे लोगों को हटा दोगे आप?
हम्म।
आप डेमोक्रेसी है, लोग राजा इलेक्शन लड़ा के कोई लंबरदार हारता है जीतता है, बात की बात है, आपको नहीं जबरदस्ती उसको हटाने वाले।
एब्सोल्युटली। ये इंटरव्यू बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे लिए, क्योंकि जिस शुरुआती दौर में मैंने कहा कि इतनी तकलीफ़ Lal Singh जी को नहीं हुई होगी जम्मू का मकान छोड़ते हुए जितनी आज हमें महसूस हो रही है। हम उम्मीद करते हैं कि जो इन्होंने कहा कि हम एक ऑफिस लेने जा रहे हैं जम्मू में, वो जल्द से जल्द अमल में आए, ताकि हम, क्योंकि पहले मैंने कहा कि ये एक ऐसी शख्सियत है, एक ऐसा नाम है, एक ऐसे सियासतदान है जिसको इग्नोर नहीं किया जा सकता, जिनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। उम्मीद है कि ये इंटरव्यू आपके लिए इंफॉर्मेटिव हो और अगला इंटरव्यू हम जम्मू में ही करें इनके नए ऑफिस में। <laughs> शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, the state Sentinel के लिए।